हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में जिसका नाम है SmartlearningsTeps और मेरा नाम है आशा शर्मा। और आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ। और आज की जो ये वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक पोएम के बारे में। और ये जो पोएम है, ये पोएम है, अ, अगर बात करें तो class 7 chapter 10 और इस पोएम का नाम है As I Grew Older। तो यहाँ पे ये जो बेसिकली पोएम है, थोड़ा सा मैं बता देती हूँ आपको थोड़ा इसका समरी। अ, इस पोएम में जो पोएट हैं वो खुद अपनी लाइफ को, अपनी स्टोरी को डिफाइन कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कैसे कैसे मेरी लाइफ में चेंजेस आए थे just because the discrimination, racial discrimination की वजह से कैसे कैसे मेरी लाइफ में चेंजेस आए, मैंने क्या क्या फेस किया, मैंने क्या क्या खोया अपनी लाइफ में, तो वही सब इन्होंने डिफाइन किया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो इसके पोएट हैं जिन्होंने इस पोएम को लिखा है उनके बारे में। इस पोएम को लिखा है Langston_Hughes ने और वो एक अमेरिकन पोएट थे, नॉवलिस्ट थे, प्ले राइट थे एंड सोशल एक्टिविस्ट थे। While in a grammar school in Lincoln, he was elected class poet. He wrote his first poem, When the Sweet Red. While he was in a high school, जब वो हाई स्कूल में थे, his first poetry book, The Weary Blues, was published in 1926. It means जब वो हाई स्कूल में थे तभी उन्होंने अपनी फर्स्ट पोएम पब्लिश की थी, जो हुई थी 1926 में publish. He continues to be one of the most prominent poet of America. और वो अमेरिका के एक बहुत अच्छे पोएट भी थे। अब थोड़ा सा यहाँ पोएम के बारे में उन्होंने बताया है, क्या डिफाइन करना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं इस पोएम में। As I Grew Older was the, uh, was first published in the year 1925. ये पोएम पब्लिश हुई थी 1925 में। It also appeared in the Hughes first poetry book, The Weary Blues. Hughes was born when racial discrimination was still prevalent in America. मतलब जब, आ, ह्यूग्स का बर्थ हुआ था तब से ही वो ये, आ, जो डिस्क्रिमिनेशन, कलर डिस्क्रिमिनेशन, जातिवाद, जो भेदभाव था वो तभी से अमेरिका में फैल चुका था। मतलब उनके बर्थ से वहाँ पे ये डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो गया था। The Afro Americans did not enjoy the same civil rights as the people of the majority community did. और अमेरिका में जो नीग्रो पीपल्स थे, वहाँ पे जो, अ, लोग थे, उनको वो सारे राइट्स नहीं दिए जाते थे, वो सारे अधिकार उन्हें नहीं मिले हुए थे जो बाकी और लोगों को मिले हुए थे। They did not get the good education and jobs. ना उन्हें अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड हो सकती थी, होती थी, और ना ही उन्हें अच्छी जॉब मिलती थी, जस्ट बिकॉज कि उनका जो मेन था वहाँ पे जो कलर डिस्क्रिमिनेशन था उस वजह से। They were forced to remain on the lowest rung of the social ladder. Many people raised their voice against the discrimination. काफ़ी लोगों ने आवाज़ उठाने की कोशिश की थी इसके खिलाफ। Langston Hughes used his poetry to spread the word against racism. यहाँ पे जो लैंगस्टन है उन्होंने इस पोइट्री के थ्रू वहाँ पे हो रहे इस जातिवाद को या भेदभाव को समाज में स्प्रेड मतलब फैलाया, बताया कि क्या-क्या फेस हो करते हैं जो नीग्रो पीपल्स होते हैं अमेरिकन, उनके साथ किस तरह से ट्रीट करते हैं, क्या-क्या उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं। और यहाँ पे इन्होंने इस पोएम में खुद अपनी ही आ, बारे में डिफाइन किया है क्योंकि ये सब उन्होंने प्रॉब्लम खुद फेस की थी। देखिए अब यहाँ से होती है ये पोएम स्टार्ट। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। It was a long time ago, I have almost forgotten my dream. बहुत समय पहले ही मैं अपने जो मेरे सपने थे, जो मेरे ड्रीम्स थे, मैं उन्हें भूल चुका था। But it was there then in front of me. But लेकिन फिर भी वो मेरे सामने थे। यहाँ पे पॉइंट बता रहे हैं, बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि पहले मैंने पहले बहुत सारे सपने थे जिन्हें मैं भूल चुका था, लेकिन फिर भी वो मेरी आंखों के सामने थे। Bright like a sun my dream. जो मेरे सपने थे वो बिल्कुल सूरज की तरह ब्राइट थे, मतलब एक चमक थी। मेरी बहुत सारी ड्रीम्स थे जिन्हें मैं पूरा करना चाहता था और बिल्कुल वो सूरज की तरह उनमें चमक थी, सूरज की तरह उनमें शाइन थी। And then the wall rose, और फिर तब क्या हुआ कि एक दीवार खड़ी हो गई। रोज मतलब rise third form. Rose slowly slowly, और वो दीवार धीरे धीरे बढ़ती गई बढ़ती गई। यहाँ पे दीवार से मतलब है डिस्क्रिमिनेशन से। यहाँ पे जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन था वहाँ पे पॉइंट बता रहे हैं कि जब मेरे बहुत सारे सपने थे, बहुत बड़े मैंने अपने बड़े बड़े सपने देखे थे, तो तभी वो सपने मुझसे दूर होते चले गए और मेरे और मेरे सपने के बीच में एक दीवार खड़ी हो गई और धीरे धीरे वो दीवार बड़ी होती गई होती गई। किसके बीच में? Between me and my dream. मेरे और मेरे सपने के बीच में वो दीवार धीरे धीरे बढ़ती चली गई। Rose until it touch the sky, और वो दीवार तब तक इतनी बढ़ गई कि उसने आसमान को छू लिया। मतलब वो जो जाति भेदभाव की दीवार थी मेरे और मेरे सपनों के बीच में, उसने इतना बड़ा रूप ले लिया कि अब उसने स्काई को, आसमान को टच कर लिया।
The wall shadow I am black वो जो दीवार थी, वो जो शेडो परछाई थी, किस चीज़ की थी? I am black क्यों थी? बिकॉज़ क्योंकि मैं ब्लैक था। क्योंकि मैं कलर डिस्क्रिमिनेशन की वजह से मेरे और मेरे सपने के बीच में जो ये वॉल खड़ी हो गई थी, ये शेडो आ गया था तो इसने बहुत बड़ा रूप ले लिया था। I lie down in the shadow और मैं उस परछाई में खो गया। लाई डाउन मतलब बैठ गया मतलब मैं उस परछाई में खो गया। No longer the light of my dream before me और अब मेरे सामने मेरे मेरे कोई भी सपने नहीं थे। मतलब पहले से जो बहुत सारे सपने अपने फ्यूचर को लेके सोचता था, इस दीवार की वजह से अब मेरे सामने वो मेरे सपने नहीं रहे थे। एबव मी अब मेरे ऊपर क्या था? ओनली द थिक वॉल सिर्फ़ एक मोटी दीवार। यहाँ पे बता रहे हैं कि उस जाति भेदभाव ने जो मेरे साथ हुआ, जो मैंने फेस किया, मैं बचपन से ही फेस करता आया, क्योंकि जब पॉइंट का बर्थ हुआ था तभी से वहाँ पे ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो गया था और धीरे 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 वो इतना बढ़ता चला गया कि पॉइंट ने अपनी लाइफ में जो वो करना चाहते थे वो नहीं कर पाए, सब कुछ वो धीरे धीरे खोते चले गए। Only the thick wall only the shadow my hand अब बोल रहे हैं कि सिर्फ़ क्या थी? एक थिक मोटी एक दीवार खड़ी थी, सिर्फ़ एक वो शेडो एक परछाई थी। माई हैंड्स मेरे हाथ माई ब्रेक अ डार्क हैंड्स मेरे काले हाथ। तो इस, अब जब अपने सामने ये दीवार देखिए, यहाँ पिक्चर में आपको दिखा होगा, यहाँ पे परेशान बैठे हैं और यहाँ सामने ये वॉल है। तो यहाँ पे ये डिफाइन कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि मेरे सामने सिर्फ़ एक मोटी दीवार है, एक परछाई है। अब पॉइंट यहाँ पे अपने हाथों से बोल रहे हैं, ओ मेरे काले हाथ ब्रेक थ्रू द वॉल इस दीवार को तोड़ दो फाइंड माई ड्रीम मेरे सपनों को खोजो। क्योंकि यहाँ पे वो इतना ज़्यादा डिसअपॉइंट हो चुके हैं तो अब वो उम्मीद कर रहे हैं कि मैं अपनी लाइफ में फिर से अपने ड्रीम्स को खोजूँ। Help me to shatter this darkness मेरे हाथ मेरी मदद करो इस अंधकार को, इस अंधेरे को ख़त्म करने के लिए। टू स्मैश दिस नाइट और इस रात को नष्ट करने के लिए। मतलब इस अंधेरे को ख़त्म कर दो, इस रात को ख़त्म कर दो। टू ब्रेक दिस शेडो और इस परछाई को तोड़ दो। Into a thousand light of sun और अगर तुम ऐसा करते हो, अगर मैं इस जातिवाद या डिस्क्रिमिनेशन की जो दीवार है, जो मेरे और मेरे सपने के बीच में खड़ी कर दी है, अगर मैं अपने हाथों से इसे ख़त्म कर देता हूँ, इसे डिस्ट्रॉय कर देता हूँ तो दीवार के दूसरी तरफ़ एक सन है और उसकी थाउजेंड्स लाइट्स हैं। तो मुझे दीवार के दूसरी तरफ़ एक थाउज़ेंड लाइट्स सन दिखेगा या उसके दूसरी तरफ एक सूरज है जिसकी बहुत हज़ारों लाइट्स हैं। Into a thousand whirling dreams of sun, और उस सन के चारों तरफ मेरे जो ड्रीम्स हैं, हज़ारों मेरे जो सपने हैं, वो घूम रहे हैं। अगर मैं इस वॉल को तोड़ दूंगा तो मेरे जितने भी सपने थे जो मैंने शुरू से देखे थे अपनी लाइफ को लेकर, अपने फ्यूचर को लेकर, वो मुझे सारे सपने एक बार फिर से मिल जाएंगे और वो सारे सपने सूरज का के चारों तरफ, व्हिर्लिंग का मतलब होता है घूमना, चारों तरफ घूम रहे होंगे। तो यहाँ पे ये पोएम कंप्लीट होती है। इस पोएम में इन्होंने डिफाइन किया था, लैंगस्टन ने डिफाइन किया था कि कैसे कैसे मैंने बर्थ से लेके अपनी यंग एज तक कितनी प्रॉब्लम को फेस किया, वहाँ पे इतना ज़्यादा जो डिस्क्रिमिनेशन होता था लोगों के साथ, वो सब इन्होंने अपनी इस पोएम के थ्रू लोगों के बीच में अवेयर किया, लोगों को बताया और बहुत अच्छे से इन्होंने डिफाइन किया। क्यों? क्योंकि वो खुद एक विक्टिम थे, खुद उन्होंने ये सारी प्रॉब्लम फेस की थी। सो ये थी पोएम और ये पोएम यहाँ पे कंप्लीट होती है और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा आपको ये पोएम कैसी लगी। And thank you so much for watching this complete video and have a good day.